हाय हेलो नमस्ते फ्रेंड्स, आज के Rail Karwaan में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हमेशा भारतीय ट्रेन ही अपनी रूट क्यों भटकती है। तो आज की पूरी वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। आपने प्रश्न में हमेशा शब्द तो ऐसे लिख दिया जैसे भारतीय रेल अठारह से भटक ही रही है। खैर 1 जून 2020 को जी न्यूज़ के डीएनए न्यूज़ कार्यक्रम में भारत सरकार के रेल मंत्री पीयूष गोयल जी ने सारे प्रश्नों के संतोषजनक उत्तर देकर सबका मुंह बंद कर दिया। इस प्रश्न का भी उन्होंने उत्तर दिया। मुंबई से ज़्यादातर श्रमिक स्पेशल गाड़ियां उत्तर प्रदेश और बिहार की तरफ ही जा रही थीं। इसके दो तीन रूट बनते हैं। पहला, मुंबई, भुसावल, इटारसी, जबलपुर, प्रयागराज होकर। दूसरा, मुंबई, भुसावल, झांसी, कानपुर, लखनऊ, गोरखपुर होकर। तीसरा, मुंबई, भुसावल, नागपुर, बिलासपुर, रायगढ़, राउरकेला होकर, मतलब बिहार और झारखंड। इमरजेंसी में उत्तर प्रदेश भी भेजा जा सकता है इस रूट से। ज़्यादातर व्यक्ति लॉकडाउन में घर में बैठकर ये सोच रहे हैं कि गाड़ियां तो चल ही नहीं रही हैं। उन्हें नहीं मालूम कि मालगाड़ियां बड़ी संख्या में और बहुत तेजी से चल रही हैं। Railway के 13 लाख में से 12 लाख कर्मचारी कोरोना वॉरियर की तरह काम कर रहे थे। Railway की मालगाड़ियों ने जरूरी सामान की सप्लाई की, चेन नहीं टूटने दी। हुआ क्या कि ऊपर बताए गए पहले और दूसरे रूट पर मालगाड़ियों और श्रमिक स्पेशल ट्रेनों का कंजस्ट हो गया, इसलिए कुछ गाड़ियों को भुसावल से तीसरे रूट से भेजा गया, जिसकी बाकायदा railway बोर्ड से अनुमति ली गई। श्रमिक स्पेशल ट्रेन के रूट का कोई पब्लिक नोटिफिकेशन नहीं था, जिसके आधार पर कहा जा सके कि ट्रेन अपना रूट भटक गई। मजदूरों को वहीं भेजा गया जहां के लिए राज्य सरकार ने गाड़ी मांगी थी, वो चाहे किसी भी रूट से भेजा हो। रेल मंत्री जी राज्य के मुख्यमंत्रियों के संपर्क में रात को दो दो बजे तक रहते थे। जो सिस्टम को नहीं जानता वही आरोप लगाता है। मैं चैलेंज करता हूं भारत के समस्त प्रिंट मीडिया और टीवी मीडिया को कि वह अपने किसी एक पत्रकार को सामने तो करे जो रेलवे सिस्टम को पूरी तरह जानता हो। Railway को पूरी तरह हर रेलवे वाला नहीं जानता तो बाहर वाला क्या जानेगा, क्योंकि रेलवे में 11 डिपार्टमेंट है। हर डिपार्टमेंट का एक डिविजनल हेड होता है, उनके ऊपर डीआरएम, फिर हर डिपार्टमेंट का जोनल चीफ होता है और उनके ऊपर महाप्रबंधक, महाप्रबंधक के ऊपर रेलवे बोर्ड और रेलवे बोर्ड के ऊपर भारत सरकार के रेल मंत्री जी। ये जो खबरें छाप रहे हैं ना, वह टुटपुंजिया किस्म के अखबार हैं। Railway ट्रेन प्राइवेट बसों की तरह नहीं चलती कि मर्जी आई तो बस ड्राइवर को आराम देने के लिए बस के कंडक्टर या क्लीनर ने भी चला लिया। Railway के loco pilot के मेडिकल परीक्षण की अवधि एक दिन भी ओवर हो गई तो वह ट्रेन नहीं चला सकता। मेडिकल परीक्षण के लिए उसे पहले railway डॉक्टर के पास भेजा जाता है। मेडिकल परीक्षण के लिए वहाँ शुगर या ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में नहीं है तो railway डॉक्टर पहले उसका इलाज करके ठीक करता है, फिर फिटनेस का प्रमाण पत्र देता है। Railway से कठिन मेडिकल कहीं नहीं होता। अभी तक वीडियो में बताई गई जानकारी एक कार्यरत के अनुभव को इस वीडियो में दिखाने की कोशिश की है, जिन्हें railway सिस्टम की जानकारी का साढ़े उनतालीस वर्ष का अनुभव रह चुका है। इतनी लंबी नौकरी तो एक आईएएस और आईपीएस भी नहीं कर पाता, क्योंकि वह 22 वर्ष से कम में किसी भी कीमत पर नहीं आ सकता। वह 21 वर्ष की उम्र में परीक्षा के लिए योग्य होगा, तब पहले अटेम्प्ट में भी सिविल सेवा परीक्षा पास की तो वह तब तक 22 वर्ष का हो जाता है। ऐसे में उसकी 38 वर्ष से ज़्यादा नौकरी नहीं होती। उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि हमेशा भारतीय ट्रेन ही अपनी रूट भटकती है या नहीं। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।